कि अधिए आप रहे डी अधिए आप सब्सवागत है आइटिए टूफोर्ट से बन पर अधिम लोग नेट्वर्क कॉंसेप्ट नेट्वर्किंग कॉंसेप्ट के कुश्टन आंसरस पर अगले सिरीज को डिस्कुस करेंगे कल मैंने आप लोगों को इसमें 25 कोश्चन तक डिसक्स कर लिये थे उसी अगले क्रम में हम लोग आज डिसक्स करेंगे आशा करता हूं कि आप सबी लोगों को कोश्चन समझ में आ रहे होंगे जिन्हें भी नहीं समझ में आ रहा है पहले जाकर थियोरी का वीडियो देख लें अच्छे से फिर जाके उनको भी यह चीज़े समझ में आएंगी तो आंसर दीजिए आपके सामने कोश्चन है कोश्चन नमबर 26 यह तो बहुत सिंपल है लैन का मतलब क्या होता है सबी लोग इसका सही जवाब दे पाएंगे मुझे पता है लोकल एरिया नेटवर्क अच्छा एक बात और मैं बता दूँए इसमें कई लोग सही से देखते ने जल्दी बाजी में लगा देते हैं बी कर देते हैं बी गलत हो जाएगा एक्ट है यहां पर देख लो पहले ड सब्सक्राइब हो इसका है मैं बता रता हुइसका सब्सक्राइब क्या है। तो कहां दिख रहा है आपको हाइपर टेक्ट ट्रांसफर प्रोटकॉल यह उप्शन सही है इसका अगला प्रशन देखते हैं अम लोग 28 ट्रांसफर प्रोटकॉल का मतलब क्या होता है यह नेट्वर्क है इंटरनेट है डिवाईस है यह प्रोटकॉल है तो सब को पता है एक फ्त्रांसफर के लिए निर्देशित माध्यम है पताई आप लोग question पूछ रहा है कि data transfer किसके द्वारा किया जा सकता है मतलब क्या-क्या आपके पास options है data transfer के तो आप देखे इसमें एक है आपका twisted joda cable इसको आपको आपको नाम बताया था आपको नाम बताया था समाक्षय cable का मतलब होता है coaxial cable fiber optical cable का मतलब मैंने आपको बताया था यह आपका प्रकास सिद्धान पर काम करता है तो आपको इस चारों तीन option से होंगे तो d is the correct answer चीक है ओके तो अगर प्रश्ण की और बढ़ते हैं हम लोग 30 आपको इसमें एक चीज में बताया थी कि आयसो में साथ लेयर होते हैं और पहला मैंने आपको बताया था फिजिकल लेयर से चलता है ऐसे हम तो पहले पहले नंबर फिर दूसरा नंबर फिर ठीसरा नंबर फिर चौ से और टॉप पर ज्याता है यह ऐसे सिली चलती है मैंने को क्रम में दे दिया घूपर से नीचे लेकिन आप ज़ो टॉप का रहेगा यह सेवंध नमबर पे सब्सक्राइब तो यह आपका सही जवाब होगा टॉप पे होता है अप्लिकेशन यह लेकिन अगर आप 31 firewall क्या है मैंने बताया था आपको firewall एक सुरक्षा मानत है पहले बात होता है तो आप लोग यहां पर सबसे पहले तो देख लें यहां पर एक computer software है तो इसका सभी जबाब क्या होगा बताइए आप लोग antivirus है कि software है computer software है बताइए 31 खांसर आपका antivirus और computer software इसमें confusion है मैं आपको अभी confusion दूर कर देता हूँ antivirus जो होता है ये भी सुरक्षा के लिए होता है लेकिन ये limited होता है इसके works जो होते हैं वो एक computer तक ही एक एक एंटिवायरेस नहीं होता है एक प्रकात कांप्यूटर सस्टेकर यो pumps के लिए काम में आता है आनिवायरेस से इंटरीए यही डिफ्रेंच है viral एक नेटور के लिए प्रियोग कि आता और एंटीवायरेस जो अगरियाते हैं गुरॉपस अप्सक्मिटर्स या आठ ये कारण नहीं है उपकरण है ये भी क्या डिवाइस है तो बताइए किया अंसर है इसका देखते हैं कौन इसका सबसे पहले जवाब देता है ये रटने वाला कोश्चन है तो इसमें दिमाग मतलग आई एक साथ हम लोग ब्रूतुत से आठ उपकरण को कनेक्ट कर सक मैंने बताया था आपको कल की क्लास में कितने क्लास होते हैं आई पी के पताईए आप लोग जिनने भी थियोरी देखी होगी उनको बड़ा ही आसानी से इसका जवाब पता होगा ती इसका सही जवाब है पांच मैंने बताया था आपको A, B, C, D, E करके पांच क्लास होती हैं आई पी एंडरेस की ठीक है अगला प्रशन है आपका उच्छ विस्वसनियता वाली टोपलोजी है ये तो बहुत ही असान है मैं कर बदा चुका हो कि जो हाई रिलाइबल टोपलोजी होती है उच्छ विस्वसनियता कि उसको बोलते हैं हम लोग मैं बता दे पढ़ा ही यह उससे है तो जाकर आप वीडियो जरूर देखें एक उपकरण जो एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में डेटा पैकेट को अग्रेसिद करता है कहा जाता है जब दो अलग अलग नेटवर्क की बात आईगी वहां पर राउटर की बात आईगी राउटर तो沒事 को लगा डवाई सबसे पहले दो अलाग अलग नेटवर्क की बात की बात नहीं है तो सेकंट ना हो तो रॉप्टर को प्रयोग करेंगे हम लोग वहाँ स्विच काम नहीं आएगा ठीक है 36 ब्रिज OSI लेयर के किस लेयर पर कार्य करता है बताए आप लोग इसका जवाब ये तो मेरे डायरेक्ट थियोरी का कोशन है तो इसमें कोई गलती नहीं करेगा डाटर लिंक लेयर मैं बता दूँ आपको और डाटर लिंक लेयर आपका दूसरा लेयर है तो आपका ब्रिज जो होता है OSI के दूसरे लेयर पर कारे करता है ठीक है नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं हम लोग एक्टीप एक्राणिम इसके लिए मतलब एक्राणिम कुछ रहा है कि एक्टीप का पूरा नाम क्या है ठीक है एक्टीप का पूरा नाम क्या है file transfer protocol file transfer protocol तो देखिए कौन सा option इसमें दिख रहा है आपको B आपका स़ई जवाब है file transfer protocol ठीक है next question देख लिए आप लो private network को बाहरी attack से सुरुचित करने का कंत्र है देखिए मैंने अभी आपको बताया कि जो भी हमारा private network होता है अगर उसको हमें safe रखना है तो उसके लिए हमें firewall की ज़रुवत पड़ती है तो यह इसका सई जवाब होगा रट लीज़े आप लोग antivirus सिर्फ एक मातर computer के लिए चोटे मुटे server के लिए यूज किया आता है लेकिन firewall जो होता है private server के लिए यूज होता है बहुत सारी कंपनिया इसका प्रयोग करती है अगला प्रश्ण एक network जिसे signalों को भौतिक रूप से root करने के लिए मनस्यों क्या सकता होती है कहलाता है तेकि इसमें आप लोग थोड़ा सा आप लोग को थोड़ा से यह लग कोशन लग रहा होगा लेकिन अगर किसी को पता है तो इसका आंसर बताईए नहीं तो मैं आपको बता देता हूं यह रटने वाला पढ़े उसको अमतों बोलते हैं T-Switch network तो इसमें जो डेटा ट्रांसफर होता है वो मैनुली करना पड़ता है तो उसको आम लोग बोलते हैं T-Switch network तो C शका सही जवाब होगा अगला प्रशन TCP IP layer तीन सतहों में OSI model के अंदरूप होता है TCP IP तीन सतहों में जिसे OSI के कितने layer होते हैं साथ layer होते हैं OSI के साथ layer होते हैं और TCP IP जो होता है हमारा protocol जो होता है इसका भी एक reference model प्रस्टूत किया गया था पता नहीं इसमें ये question कैसे बनाया है TCP IP layer तीन सतों में OSI model के अंदरूप होता है application, presentation, session, transport ठीक है मुझे लग रहा है कि इसमें कुछ question में गलती है मुझे ऐसा प्रतित थोर आ है कि आपर कोई एक filling the blank जरूर होगा यहाँ पर filling the blank पर TCP IP application layer TCP IP का जो application layer होता है का of filling the blank होगा यहाँ पर TCP IP का filling the blank application layer तीन सतों में OSI model के अंदरूप होता है तो आप यह समझ दिजिए कि इसके जो तीन आपके जो layer होते हैं और TCP IP का जो एक layer होता है application वो इनके तीन के बराबर होता है तो यह यह I think कहना चाहता है actually यह आप tension मतलो तो आपके इस लेबस में उत्ता TCP IP का reference model नहीं है तो आप इस question को script भी कर सकते हो इतना headache मतलो ठीक है अगला प्रसंदेख लेते हैं हम लोग कौन सा transport layer protocol connection विहीन होता है transport layer पर जो protocol काम करते हैं मैं बता तो यह सारे यह layer यह TCP हो गया FTP हो गया UDP हो गया ठीक है और इसका फुल्टम होता है user datagram protocol होता है यह सारे जो होते हैं transport layer पर काम करते हैं और इन में सब में तीनों में क्या होती है connection किया हो सकता पड़ती है यह एक ऐसा आपका protocol है NVT जिसको हम लोग बोलते है network virtual terminal ठीक है इसमें आपका connection की ज़रुवत नहीं पड़ती है ठीक है तो इसका सही जवाब होगा D ठीक है और अगला प्रशन देख लेते हैं हम लोग OSI network architecture में इसके दरा routing की जाती है तो आपको पता है routing किसे की आते router किस पर काम करता है network layer पर तो आपका सही जवाब क्या होगा यह लिए नहीं यह लेयर है ठीक है network layer ठीक है अगला प्रशन देख लेते हैं हम लोग Telnet Seva जो चलाता है वो क्या होता है Telnet Seva जो होता है वो remote program चलाता है ठीक है तो थोड़ा सा आपका जो remote program है यह उसको B option इसका सही है टेलनेट सेवा जो चलाता है वो रिमोट प्रोग्राम होता है ठीक है अगला प्रसंद देख लेते हैं हम लोग एक ऐसा distributed network configuration जिसमें सारी डेडा जनकारी एक केंदरी कंप्यूटर के द्वारा जाती है ठीक है ठीक है जो भी आपका एक जो केंदरी कंप्यूटर जहां भी बात आती है तो वहां पर आपका जो मैंने बदाया था आपका start network जो होता है वहां पर केंदर में computer होता है और चारों तरफ क्या होते हैं आपके नोट्स लगे होते हैं ठीक है तो उसी को बोलते हम लोग सबसे पहले उपर का जो होता है उसी को एक्सिस की आता है वह आशा करता हूं कि आप लोग इसका जवाब बताओं यह और मैंने आपको भी बताया कि जो इसका जो सबसे पहले उपर का जो होता है उसी को एक्सिस की आता है वह आपका application लेयर ठीक है तो इसका बी जवाब सभी होगा कि मोडुलेस्ट और दी मोडुलेस्ट निम्न में से किस में आता है अब पताए किस में आता है तो यह बहुत ही आसान है डी इसका सभी जवाब है अगला प्रस्शन सौफ्ट्वेर जो यूजर्स को वेब पैस देखने की अनुमती देता है उसे कहते हैं जिससे भी हम लोग वेबस देखते हैं वेबसाइट चलाते हैं तो उसके लिए हमें एक सौफ्ट्वेर की जरूत पड़ती है उसी को बोलते हम लोग ब्राउजर बोला जाता है उसको बोलते हम लोग इंटरनेट ब्राउजर तो इसका यह आप्शन सही है ठीक है अगरा प्रस्ट्व माः जब भी कॉलर वेबसाइट को करता है को उसके पीज पर कोई भी लिंक नहीं होती है उससे क्या कहता है 38 अपूर्वेज डेडेर पेज को ओसट थोड़ा हड़कर तो आप जाधे उसमें नहीं उसमें और लेकिन आंसर पता़ा दे रहा हूं आपको ठीक है ऐसे question बहुत ज्यादे पूछे नहीं जाते हैं जब भी caller इसमें कहा जा रहा है कि जो कोई website को अगर हम लोग करते हैं call करते हैं तो जिस पर कोई link नहीं होता है उसको dead end page कहते हैं ठीक है तो इसका answer जो होगा dead end page होगा यहां पर कोई link नहीं होता है ऐसे page ठीक है तो आप लोग इसको याद कर सकते हैं वैसे ही अलांकि यह थोड़ा है निकेट क्या है निकेट निकनेट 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 क्या यह जो है आपका यह NIC एक हमारी भारत में जित्ते सरकारी website हैं जिले के राजिकी सब यह NIC निर्मान करती है national informatics center ठीक है और जो यह निकनेट है इसे को बोलते हैं हम लोग नेशनल इसका पूरा नाम है नेशनल इनफोर्मैटिक सेंटर नेटवर्क तो इसका काम क्या है यह भारत के प्रतेक्जिलों को नेटवर्क जोड़ने वाला नेटवर्क है तो इसका डी जोआ तो है कई मतलब नेटवर्कों का लेकिन इसका विशे स्तार यहां पर कोई उप्यूक्त नहीं है तो इसका सबसे उप्यूक्त जो आंसर है भारत के प्रतेक जीलों को जोड़ने वाल नेटवर्क हर जीले में जो की वेपसाइट है जिलादकारी जो वेपसाइट बनवाते हैं तो वह एनाइसी से पनवाते हैं ठीक है तो इसका सभी जो आप डी होगा है एक प्रस्क आर्पनेट यह तो मैंने आपको बताएगी आर्पनेट क्या आता है विश्व का पहला क्या है इंटरनेट है और इंटरनेट जहां बात आएगी वहां पर किसी बात करनेंगे में वह अगर आपको नहीं होता है तो आपका पहला जवाब यहां पर सही होगा तो आसा करता हूं कि आप लोगको यह मेरा सीरीज बहुत पसंद आया होगा और आपको चीज़े समझ में आई होगी अगर आपको नहीं समझ में आई है तो आप मुझे मैसेज या इमेल कर सकते हैं यह था संब में आपको रिपलाइ करूँगा तुक है और आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन को जाक रहे हैं मिलते हैं काल एक नए वीडियो के साथ थैंक्यू सो मच